नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। थंबनेल देख के मुझे भी थोड़ी हंसी आ रही है और जो लिखा है वो मैंने सही लिखा है कि कुत्तों पर ध्यान दो। देखिए, मार्केट में आजकल केवल कुत्तों का बोलबाला है। अब कुत्तों का बोलबाला आप समझ ही गए होंगे। Dogecoin, baby dogecoin, Shiba Inu, Floki Inu और Elon musk. अब आपको शायद ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि मैं क्यों कह रहा हूं, और मैं क्यों कह रहा हूं इसके पीछे का प्रमाण भी आपको दूंगा कि अभी आप जो है कुत्तों पर ध्यान दीजिए। तो आप थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ रही होगी पीछे से कुछ पटाखे वगैरह चलने की, एक फंक्शन है गली में तो देखिए वहाँ थोड़ी बहुत आवाज़ आ सकती है, प्लीज़ मेंटेन कीजिए इसको। तो अब किसी ने भी अगर वो कहते हैं कि फंडामेंटल और टेक्निकल वो सब साइड में रख के अगर इन कुत्तों पर भी ध्यान दिया होगा इस एक हफ्ते में, तो बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट उसको मिला होगा अगर उसने दिया होगा ध्यान तो। क्योंकि मैं अभी आपको प्राइस बताता हूं कि एक हफ्ते में इन कुत्तों में प्राइस में कितना वेरिएशन आया है। कुत्तों से मतलब मतलब doge है, आप ध्यान रखिएगा, मैं हिंदी में बोल रहा हूं कुत्तों। तो वो मैं आपको बताऊंगा कि इनके प्राइस में एक हफ्ते के अंदर अंदर कितना वेरिएशन आया। अब यहां पर जो दूसरी बात है वो है कि dogecoin से, कि dogecoin में देखिए साहब Elon musk व्यापारी है, आपको बहुत क्लियर कट बोलूं, और वो dogecoin को अपने व्यापार के हिसाब से जहां भी इस्तेमाल कर सकता है वहां करेगा। देखिए वो उसके लिए जरा सा एक ट्वीट, वो कहता कंफ्यूजन वाला ट्वीट छोड़ देना ही काफी है। अभी जैसे उसने एक दो घंटे तीन घंटे पहले एक ट्वीट छोड़ा है कि वो एक कुत्ता बैठा हुआ है twitter की जर्सी पहन के, तो क्या है, बस उसके लिए इतना काफी है। भाई हम लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए ज्यादा नहीं करना उसको कुछ भी, इतना काफी है बस। उसी से हम लोग बौरा गए, पगला गए, dogecoin के प्राइस को बढ़ा दिया। भाई वो खरीदे ना खरीदे, बेचे ना बेचे, उसका एक अलग चीज है। उसके और बहुत से हैं जो खरीदने बेचने का काम उसी के बिहाफ पे करते हैं। ये जरूरी नहीं है कि Elon musk ही खरीदेगा, Elon musk ही बेचेगा, ये कोई जरूरी नहीं है। उसके ऐसे कम हजारों लाखों अकाउंट होंगे जहां से वो खरीद बेच करता होगा। ये जरूरी नहीं है कि Elon musk अपने अकाउंट से ही सारी चीजें करेगा। तो उसके लिए ये कंफ्यूजन वाला एक ट्वीट छोड़ना काफी था। कुत्ते को जर्सी पहना के उसने ट्वीट कर दिया, खत्म कहानी, इतना काफी है उसके लिए। बस प्राइस में देखा फिर से बूम आ गया। तो मैंने क्या कहा कि ये टेक्निकल और फंडामेंटल जब कोई बड़ा आदमी अपने हिसाब से किसी को चलाने लगता है ना, तो ये सारी चीजें साइड में रख दी जाती हैं, उनका कोई यूज नहीं बचता है। तो वही चीज doge में है। अब doge की देखा देखी ही और जो मैंने आपको कुत्ते इतने सारे बताए, ये भी उसी के पीछे दौड़ रहे हैं, जबकि कोई मतलब नहीं है उनके दौड़ने का। अब उस कुत्ते को जो आज Elon musk ने जो किया है ट्वीट, जर्सी पहना के twitter वाली, उसको Floki inu भी अपने साथ जोड़ रहा है, आप twitter पे जाके देखिए मालूम पड़ जाएगा। उसको Baby doge भी अपने साथ जोड़ के देख रहा है, Shiba inu भी अपने साथ जोड़ के देख रहा है, और Dogecoin तो देख ही रहा है। तो आप क्या कहेंगे कि कौन से doge के साथ ये जोड़ा गया है? अब वो कायदे में तो भाई Dogecoin के साथ ही जोड़ा गया है, लेकिन इन सब ने उस doge को अपने साथ जोड़ लिया कि Elon musk हमें भी अब दौड़ाएगा। तो भाई इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि भाई देखिए ये जितने भी कुत्ते हैं इन पर आप ध्यान दीजिए, और जिसने पीछे दिया होगा ना उसने एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी लिया होगा, वो मैं आपको बोर्ड पे बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। दूसरा एक ये भी रूमर आ रहा है कि देखिए वो ब्लू टिक का भी वसूल करेगा। भाई अभी तक भी तो twitter चल रहा था, क्या ब्लू टिक नहीं मिल रहा था? तो क्या है ये बिजनेसमैन, वो अपना बिजनेस के हिसाब से सोचता है। हम क्या है cryptocurrency में दिल लगा के बैठे हैं, क्या Shiba Inu के बारे में कोई बुराई ना कर दे, वो Shiba Inu को अपने हिसाब से, Dogecoin को अपने हिसाब से, Baby doge को अपने हिसाब से चला रहा है। क्या है वो बिजनेस के हिसाब से सोच रहा है, वो बिजनेस कर रहा है। अब ब्लू टिक हमें ले लें तो अच्छा, नहीं ले लें तो अच्छा, हमें क्या फर्क पड़ता है उस ब्लू टिक से, एक चीज बताइए। अब वो उस ब्लू टिक का भी बीस डॉलर, भाई अभी तो चल रहा है रूमर, देखिए क्या फाइनल होता है, क्या बीस डॉलर के आसपास वसूल करेगा। हमें बताइए उस ब्लू टिक को अगर ले भी लेंगे तो हमें कौन सा बिजनेस के तौर पर फायदा हो रहा है उस ब्लू टिक का? क्या हमारा twitter अकाउंट अभी तक नहीं चल रहा है? क्या उसको लोग अभी फॉलो नहीं कर रहे हैं? लेकिन क्या है कि वो बिजनेस कर रहा है। अब उससे अंदाजा लगाइए कि कितने मिलियंस में इसके क्या कहते हैं twitter पे फॉलोअर हैं, twitter को यूज करने वाले हैं, उन सबसे वो बीस डॉलर भी वसूल करेगा तो कितना उसने रेवेन्यू इकट्ठा कर लिया। क्या है बिजनेस, वो cryptocurrency को बिजनेस समझता है और बिजनेस ही करता है cryptocurrency में। वो हमारे हम जैसे लोगों का नहीं है कि दिल लगा के बैठे हैं Baby doge के साथ भी, Shiba Inu के साथ भी, क्या बुराई ना कर दे कोई। तो इसीलिए हमें कुछ मिलता भी नहीं है, हम लोग केवल उसी में रहते हैं उनके इस्तेमाल के लिए। क्या उन्होंने एक ट्वीट छोड़ दिया कुत्ते को जर्सी पहना के twitter वाली, और हम लोग पगला गए, बस ये हो रहा है। तो भाई देखिए मैं तो यही कहूंगा प्रॉफिट लेना सीखिए भाई, बिजनेस कीजिए, क्यों कुत्ते बिल्ली में दिल लगा के बैठे हो? कुछ नहीं मिलने वाला ऐसे भाई, सीधी सी बात है। तो बेहतर यह है कि प्रॉफिट लीजिए। अब मैं आपको देखिए एक बोर्ड पे दिखाता हूं, थोड़ा सा एक हफ्ते का केबल चार्ट है ये, केवल एक हफ्ते का, तेईस अक्टूबर का। मैं तेईस अक्टूबर से लेके आज तक की डेट का मैं आपको दिखा रहा हूं कि जो भी है प्राइस में कितना वेरिएशन आया है। कुत्ते पर, कुत्तों पर ध्यान दो भाई, बीच में doge भी लिखा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये कुत्तों वाली कहानी मैं आपको बता रहा हूं। अब यहां पर आप देख रहे हैं मैंने स्टार्टिंग में पहले नंबर पर लिखा है Dogecoin. Dogecoin का प्राइस तेईस अक्टूबर को था zero point zero five nine dollar, ध्यान से रखिएगा, और अभी चल रहा है zero point one three eight six dollar. कितना पंप मार गया ये, तो जिसने प्रॉफिट लिया फायदे में रहा ना।
Baby doge coin 23 तारीख को इसका रेट था zero point eight time zero ग्यारह सत्तर डॉलर, ठीक है, और आज की डेट में है zero point eight time zero चौदह उन्नीस डॉलर। तो ये भी देखिए कितना ऊपर चला गया। अब आ जाते हैं अगला Shiba Inu. Shiba Inu का प्राइस जो था zero point five time zero double nine five था तेईस अक्टूबर को, यानी कि पांच जीरो थे, और आज की डेट में चार जीरो बारह की सीरीज में डॉलर में पहुंच गया है। तो ये भी देखिए कितना पंप मार के गया। Floki inu, ये भी भाई ये कुत्ता ही है, इसका रेट था तेईस अक्टूबर को five time zero six seven one dollar, ये पॉइंट के बाद है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, five time zero six seven one dollar. अब आज की डेट में इसका प्राइस है four time zero eleven seven dollar के, तो ये भी देखिए कितना ऊपर चला गया। Elon डोजिलॉन मार्स, यानी कि Elon के नाम से आप वहां देखेंगे, ई एल ओ एन से आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, वैसे तो इसको डोजिलॉन मार्स बोलते हैं। इसका प्राइस था zero point six time zero two four dollar के, अब अभी के जो रेट है इसका zero point six time zero four five dollar में। तो ये है उन कुत्तों का हिसाब जो मैंने बताया ना कि आप सारे फंडामेंटल्स छोड़ दीजिए, इन कुत्तों पे भी अगर एक हफ्ते किसी ने ध्यान दिया होगा तो उसने एक बहुत अच्छा खासा रिटर्न हासिल किया होगा। लेकिन हम क्या है कि हम जो है केवल एक चीज कोई मार्केट में आ जाती है उसी के पीछे दौड़ पड़ते हैं, doge coin doge coin. फिलहाल न तो कोई doge coin के अलावा और कुछ सुनना चाहता है, न कोई और कुछ देखना चाहता है, केवल doge coin पे आप अभी न्यूज दिए जाओ, सब देखने को तैयार हैं। भाई उसके साथ में और भी कुत्ते भाग रहे हैं, आप देख लीजिए, उसके नीचे मैंने आपको भागा था, प्रूफ दिया है, प्रमाण दिया है कि ये तो doge coin जितना भागा उतना भागा, लेकिन उसके पीछे जो और कुत्ते हैं वो भी खूब भाग रहे हैं, दबा के भाग रहे हैं। तो भाई ध्यान दीजिए इन पे, आप भी Elon musk बन जाइए। बेशक हमारी किस्मत में वो कहते हैं कि Elon musk जितना शायद अभी पैसा नहीं है, लेकिन हम अपने जिस लेवल पे हैं उस लेवल पे तो हम कमा सकते हैं ना। तो वही चीज़ मैं आपको समझाने के लिए मैंने आपको ये डाटा सामने रखा कि देखिए और भी कुत्ते पंप कर रहे हैं और एक हफ्ते में अच्छा खासा पंप किया है। कोई इस तरह का ट्वीट आता है तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं बस उन चीज़ों को आप थोड़ा सा फॉलो कर लीजिए, आपको एक अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। तो इसीलिए मैंने आपके सामने ये डाटा रखा। और देखिए अभी doge coin में ये सब चलेगा, मैं आपको बहुत क्लियर बोलूं, अभी doge coin में ये सब चलेगा, doge coin में चलेगा तो इन सब में भी चलेगा। एक बात आप ध्यान रखिएगा कि वो doge coin में देखिए Elon musk को twitter की पूरी कीमत वसूल करनी है। आप ये बहुत क्लियर कट समझ लीजिए कि इस cryptocurrency में से ही twitter की जो डील की है ना, वो सारी कीमत उसको यहीं से वसूल करनी है। अब वो किस तरीके से करेगा वो आप देखते जाइए स्टेप बाय स्टेप, और वो वसूल यहीं से करेगा। भाई बिजनेसमैन है, दिमाग लगाता है, ऐसी बात नहीं है। तो ये है साहब देखिए कुछ जो अभी करंट का मुझे लगा कि आपके सामने ये चीज़ रखनी चाहिए।
कि कम से कम आपको और भी पता चले कि doge नहीं भाग रहा, उसके पीछे और भी उसके कुत्ते बिल्ली हैं वो भी भाग रहे हैं, तो आप उन पर भी ध्यान दे सकते हैं। बाकी मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप जो है इस टाइम पे कोई भी अभी इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट इसलिए क्योंकि अभी इन सब का प्राइस ऊपर चढ़ा हुआ है। दूसरा देखिए कल एफओएमसी की मीटिंग का जो भी रिजल्ट आना है वो भी आ जाएगा कि भाई इंटरेस्ट रेट कितना बढ़ रहा है। तो अब कल के बाद ही थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि मार्केट का क्या हाल रहता है, मार्केट ऊपर जाता है या नीचे जाता है, वो डिपेंड करता है उनके इंटरेस्ट रेट पे कि वो इंटरेस्ट रेट किस हिसाब से बढ़ाते हैं। दूसरा एसएलपी पर बहुत लोग परेशान है कि एसएलपी पर सर वीडियो दीजिए। बिल्कुल आपको एसएलपी पर कल वीडियो मिलेगा डेढ़ बजे, तो एसएलपी वाले थोड़ा सा भाई तसल्ली, देखिए मैं वीडियो सब पे दूंगा लेकिन थोड़ा सा तसल्ली रखिए, किसी एक का ही नंबर तो एक दिन में आ पाएगा, तो आप ध्यान रखिएगा कल डेढ़ बजे एसएलपी का वीडियो आएगा आपका। और देखिए भाई जिनको नहीं देखना नहीं देखिए भाई, मैं कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रहा हूं, आपको सच नहीं सुनना मत सुनो भाई, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। दूसरा आप जिसको फॉलो करते हो कीजिए, मुझे उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन भाई मेरे कमेंट सेक्शन में आके भी इस तरीके के कमेंट ना करें कि मैं आपको जो है फिर कमेंट ही आपके यहाँ स्क्रीन पर रखूँ, तो वो ठीक नहीं है, मुझे ठीक नहीं लगता। मैं तो आपको बहुत क्लियर क्लियर बोलता हूँ कि आप मत देखो भाई मेरे वीडियो, क्योंकि जो सच नहीं देख सकते वो ना देखें मेरे वीडियो। जिनको झूठ में जीना है जीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं। आप मुझे कहते हो आप इसको फॉलो कर लो उसको फॉलो कर लो, भाई आप ही फॉलो करो, मैं तो फॉलो करके पहले ही बर्बाद हूं उनके चक्कर में। इसीलिए तो मैंने सबको फॉलो करना बंद कर दिया, इसीलिए तो मैंने ऐसी चीज़ें सामने रखनी शुरू कर दी कि सब लोग जागरूक हो जाएं, सच्चाई को देखें, सच्चाई को समझें। cryptocurrency में जो हम सब हरा हरा अच्छा अच्छा दिखाते हैं ना, उतना अच्छा नहीं है जितना हम सब सोचते हैं। क्यों? ये सब यूट्यूबरों की हाइप क्रिएट की गई है। इतना अच्छा नहीं है क्रिप्टो में कि हम जितना हमें हाइप क्रिएट करके दिखाया गया है उतना नहीं है। और जो चीज़ें मैं बता रहा हूं, आप मुझे एक यूट्यूबर का नाम बताओ जो इस तरीके से इतनी गहराई में जाकर चीज़ें आपको बता रहा हूं। आप एक एक यूट्यूबर का नाम बताओ इस तरीके से, बाकायदा मुझे लिंक देना उस वीडियो का, मैं भी तो देखूं जरा, देखूं इस तरीके से किस बंदे ने, किस यूट्यूबर ने समझाया आपको। तो इसलिए भाई जिसको फॉलो करना है आप कीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन भाई मेरे कमेंट सेक्शन में आप इस तरीके की आप गलती ना करें, नहीं तो फिर मैं आपके स्क्रीन पर ही आपके वो रख के फिर ठीक नहीं है ना, वो अच्छा नहीं लगता ऐसे, क्योंकि जिस हद तक आप गिर रहे हो उतना मैं नहीं गिरना चाहता। सो प्लीज़ सॉरी, ऐसा मन नहीं कीजिए। तो चलिए एसएलपी का वीडियो आपका डेढ़ बजे आएगा, बाकी फिर मिलते हैं, नमस्कार।